दोस्तों, अंग्रेजी में एक कहावत है कि नथिंग फील्स लाइक सक्सेस, मतलब भाई साहब सबसे ज्यादा जो असफलता मिलती है वो सफलता के बाद मिलती है। ममता दीदी को ये बात अब समझ में आ रही है, वो कह रही हैं कि अब तो भाई साहब सरकार बदले बदले नजर आते हैं। देख लीजिए भाई साहब, आप कांग्रेस के सुर सिर्फ दो दिन में बदल गए हैं। ममता बनर्जी बड़ी होशियारी दे रही थी कि भैया जी पूरा बंगाल हमें दे दो और Karnataka में कांग्रेस अकेली लड़ ले। तो भैया जी कांग्रेस ने पूछ लिया कि ममता दीदी ये तो बता दो कि आप जो है कब आई Karnataka में कांग्रेस के सपोर्ट में। भाई साहब एक यात्रा नहीं बनी इनकी, इन्होंने भारत जोड़ो यात्रा का सपोर्ट नहीं किया। तो भाई साहब बड़ा पॉइंट ये है कि कांग्रेस को ये बात समझनी होगी कि उनका सबसे बड़ा शत्रु बीजेपी नहीं है, Modi भी नहीं है। भैया Modi ने बहुत कोशिश कर ली, फिर भी कांग्रेस 40 के नीचे नहीं आई, 40 से ऊपर सीटें आई हैं। लेकिन ये जो सेकुलर पार्टियां हैं, ममता दीदी, तेजस्वी, नीतीश, एनसीपी, शरद पवार साहब और सपा, ये भैया कांग्रेस को 40 से 0 पे लेके जाने का प्लान है इनका। ये है कांग्रेस की असली शत्रु। ये बात कांग्रेस को समझ में आना चाहिए, क्योंकि इनकी योजना क्या है कि कांग्रेस को इतनी सीटों पे लड़ा दो ताकि वो सपने में भी बहुमत की सोच ना पाए। और एक बार अगर कांग्रेस की सरकार नहीं बनी तो इतिहास गवाह है, कांग्रेस के बिना या कांग्रेस के समर्थन से जब सरकारें बनती हैं और वो कार्यकाल पूरा करती हैं तो कांग्रेस अगले चुनाव में बिग जीरो हो जाती है। तो भैया जी समझ जाओ कि आपके असली दुश्मन यही हैं, ममता दीदी हैं असली दुश्मन। जो काम Modi जी जिंदगी में नहीं कर सकते, वास्तव में कांग्रेस मुक्त भारत बनाने की जो साजिश है वो ये ग्रांड अलायंस वालों की है। भाई साहब पूरा का पूरा बंगाल में जो कांग्रेस का स्ट्रक्चर है, भले ही मरा है भैया जी, कुछ नहीं है लेकिन पर है तो वहां के अधीर रंजन चौधरी साहब तो हैं, उनका क्या होगा भाई साहब, वो भैया लॉयल्टी स्विच कर लेंगे। तो भाई साहब कांग्रेस के दिमाग में अगर ये बत्ती जलती है कि उनका असली दुश्मन कौन है तो भाई साहब मजा आ जाएगा। और नहीं समझता तो भाई साहब कांग्रेस मुक्त भारत Modi जी भले ही ना बनाएं, ये ममता दीदी, नीतीश कुमार, शरद पवार पक्के से पक्के से हंड्रेड परसेंट बना देंगे भाई साहब। इसी बीच भैया जी आप Siddaramaiah साहब देख लीजिए, ये तो भैया जी आगे निकल गए। कहा जा रहा है कि पूरे के पूरे जो एमएलए हैं वो इनके सपोर्ट में है। और दोस्तों ये इतिहास बताता है कि जो व्यक्ति पहले सीएम बना हुआ होता है उसकी पावर ज्यादा होती है और लोग उसी को सीएम के पद पर देखना चाहते हैं। इसलिए चालीस परसेंट से ज्यादा लोग जो है कह रहे हैं कि Siddaramaiah जो है सीएम बन जाएंगे और पांच परसेंट या उससे कम कह रहे हैं कि DK Shivakumar बन सकते हैं। तो इस बात की संभावना थोड़ी कम हो गई है कि DK Shivakumar का नंबर लगेगा। वैसे भी उन्होंने अपने नंबर खुद कटवा लिए, मीडिया में इंटरव्यू दे दा के। तो भैया जी उनकी जो है नाव तो अब रही है डूब, अधिकतम वो बन सकते हैं डेप्यूटी सीएम या भैया कोई छोटा मोटा मंत्रालय बांट के उनकी कन्नी काट दी जाएगी। हमारा पॉइंट सिर्फ यही है कि शिवकुमार साहब ने भैया जी भविष्य देखना चाहिए, भविष्य कांग्रेस में है या बीजेपी में है। अभी भैया जी संभावना बहुत कम है, लेकिन भाई साहब फिर वही बात, नथिंग फील्स लाइक सक्सेस। आज से पांच साल पहले किसने सोचा था कि सिंधिया बीजेपी में होंगे, हेमंत विश्वा शर्मा बीजेपी में होंगे। जो लीडर अपने दम पे खड़ा होता है, जिसको सपोर्ट होता है, उसका भैया स्वागत होना चाहिए हर कीमत पे। और हम तो भाई साहब आज नहीं हमेशा से कह रहे हैं अलायंस अलायंस अलायंस। कांग्रेस जो जीती है उसका प्रमुख कारण क्या है कि उनके पास लीडरशिप के लेवल पे अलायंस था। जो शिवकुमार साहब है उनकी पूरी कम्युनिटी उनके पीछे खड़ी थी, Siddaramaiah साहब के पीछे इनके समर्थक खड़े हुए थे। परिणाम स्वरूप ब्रॉड कोएलिशन बन गया, जीत गए। तो भाई साहब ये जो अलायंस है यही मिसिंग है बीजेपी में। प्रयास करना चाहिए भाई साहब, देर लगेगी आने में तुमको, लेकिन उम्मीद बरकरार रहना चाहिए। अभी नहीं तो अभी नहीं तो 2024 के आसपास या उसके बाद बहुत बढ़िया मौका बन रहा है भाई साहब, जल्दी ही कृपा बरसेगी Karnataka में, ऐसी उम्मीद है भाई साहब। अब आप देख लीजिए ईयू, मतलब भाई साहब बातें तो ये ऐसी देते हैं जैसे मतलब जो है ये हम पे कोई दान कर रहे हैं, उपकार कर रहे हैं हमसे डीजल और पेट्रोल खरीद के। अरे भैया जी आपको जरूरत है इसलिए आप ले रहे हो। इनके बहुत बड़े अधिकारी कह रहे हैं कि अरे यार भारत हमको जो है डीजल और पेट्रोल सप्लाई कर रहा है, रूस से वो खरीदते हैं और फिर जो इसको रिफाइन करके हमें बेच देते हैं। अब इस पे भैया बोल रहे हैं कि प्रतिबंध लगा दो भैया जी, रोको इसको। तो भैया जी आपकी जरूरत है इसलिए आप ले रहे हो, हम कोई भैया मनाने नहीं गए थे आपके यहाँ पे, कोई हम आपको डिस्काउंट पे भी नहीं दे रहे। आपके देशवासी भाई साहब सर्दियां निकाल पाए, गर्मियों का सामना कर पाएंगे, वो हमारा पेट्रोल डीजल है। इसलिए भैया जी जिस व्यक्ति को अपने भले बुरे का ज्ञान नहीं होता भाई साहब, उसके भविष्य के बारे में क्या कहें भाई साहब, आप बता दो। ये बेवकूफ नंबर एक हैं भाई साहब। अब बोल रहे हैं कि साहब भारत से पेट्रोल डीजल नहीं खरीदो, किससे खरीदोगे? चीन से खरीदोगे? वो बोल देंगे कि हमने रूस से नहीं खरीदा, खरीद लो। मतलब भाई साहब कुछ नहीं कह सकते, मतलब सिर्फ हवाबाजी करनी है और कुछ नहीं। इनसे एक छोटा सा सवाल पूछ दिया जाए कि भैया भारत से पेट्रोल डीजल नहीं लेना तो कहां से लेने का इरादा है, ये बता दो। सांप सूंघ जाएगा, दांत काट के बैठ जाएंगे जी, और कुछ जवाब नहीं है इनके पास। इसी बीच भैया जी भारत ने कह दिया है कि भैया जी कार्बन टैक्स लगा रहे हो लगा दो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इस कार्बन टैक्स की जो ऑडिट होगी वो भारत करेगा। ऐसा नहीं कि आपके ही ऑडिटर हो। अरे भैया ये क्या मतलब है कि हम उत्पादन भी करें और फिर भैया ऑडिट करने वाले आपके यूरोप से आए, मतलब हम ऑडिट का खर्चा भी ज्यादा दें। भैया वो तो डॉलर में पेमेंट लेंगे, यूरो में पेमेंट लेंगे। हमारे साइंटिस्ट फिर भी सस्ते में काम करके कि भैया स्टील में, एल्यूमिनियम में कितना पॉल्यूशन होता है। तो भाई साहब ये जो मांग है बहुत सही है। अभी भारत प्रयास कर रहा है कि भैया तुम कार्बन टैक्स लगा रहे हो, गर्मी है निकाल लो भैया, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस प्रोसेस में हमें नुकसान जितना कम से कम हो उतना अच्छा है। और भैया जी सिद्धांत सीधा सा है, अगर ये टैक्स ठोकेंगे तो हम भी बहुत होशियार हैं भैया, भारत के इंडस्ट्री वाले, वो क्या करेंगे, टैक्स को कॉस्ट में जोड़ देंगे। बस सीधी सी बात है भैया जी, आपको ही पे करना है, कोई हम थोड़ी अपनी जेब से पे कर रहे हैं। आपके देश में स्टील महंगा होगा, एल्यूमिनियम महंगा होगा, भाड़ में जाओ, हमें क्या टेंशन है, हमारी तो कॉस्ट कम होना चाहिए। मेन बात है ये ऑडिट रिपोर्ट हम करेंगे, ये सबसे बढ़िया काम किया है भाई साहब। कॉस्ट वॉस्ट तो पूरी वही पे करेंगे भैया, जितना कार्बन टैक्स लगाओगे आपके कस्टमर ही अदा करेंगे, हम थोड़ी अदा करेंगे।